सदा बाहर सच्ची कहानियों पर आप सभी वीवर्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार चलिए वीडियो सुरू करते हैं मेरे घर में केवल चार लोग थे मुझे मिला कर मैं मेरी सास, मेरे ससुर और मेरे पती मैं अपनी सास की इकलोती बहुती मेरे पती ने ग्रेजुएशन की हुई थी और नोकरी के सिलसले में उनको बाहर कमपनी ने ओफर किया था तो वे बाहर मुझे छोड़कर आज मेरा पती मुझे विदेश छोड़कर जा रहा था रो रोकर मेरा बहुत बुरा हाल था आखिर उनके जाने का वक्त भी आ गया मैं दर्वाजे पर खड़ी थी जब वो मुझे हाथ हिला कर चले गए मैं अकेले रह गई मेरी सास ने उसी वक्त मेरे बालों से पकड़ मुझे घसीटा और अंदर कमरे में ले गई पागल हो गई है क्या अपने पती के जाने पर ऐसे नहीं रोते ये मनहुस बाते होती है चुपकर बैठो वरना पता नहीं मेरे बेटे का रास्ता कैसे गुजरेगा सास ने मुझे डांट दिया फिर मैं अपने कमरे में चली गई शाम को मेरा दिल बहुत भारी सा हुआ मुझे एक कड़ी नजरों से देखे जा रही थी सर से पाउं तक मुझे यूँ घूरे जा रही थी मेरा कोई खास जाजा ले रही हो फिर मुझे अपने पास बुदा कर बोली ये रंगीन दुपट्टा क्यों उड़ा रखा है ये तो सुहागने ओड़ती है न ये भगवान में विद्वा थोड़ी न हुई थी मगर साज के डर की वज़ा से मुझे उनकी ये बात भी माननी पड़ी मैंने कमरे में गई और अलमारी से काली रंगी चादर निकाल कर ओड़ ली मुझे ये रंग पसंद नहीं था सिर्फ अपनी साज की जित पर कभी कभार पहन लेती थी मगर आज मुझे ये हमेशा के लिए पहनना पड़ा था चादर ओड़ कर मेरा दिल इस तरह उदास हुआ कि मैं अपने कमरे में ही लेट गई थी मेरी साज मुझे आवाजे देने लगी मैं तो भूल ही गई थी कि घर का सारा काम भी मेरी जिम्मेदारी थी अगले दिन की रात तक मैं बहुत ठक चुकी थी मैंने दिल में सोच लिया कि अब यहां ना रहूंगी भला जब पती घर पर नहीं तो मेरे ससुराल में रहने की क्या तुकमती है फैर में रात भर सोचती रही सुबा उठी तो सर पकड़ लिया मम्मी मुझे पूछने लगी क्या हुआ है मैंने कहा कि मेरे सर में बहुत दर्द और बुखार है दिल बहुत भारी हो रहा है मैं अपने माई के जाना चाहती हूँ असल में ये तो एक बहाना था जिसकी वज़ा से मुझे अपनी सास से फुटकारा मिल जाता मगर उन्हें तो जैसे किसी की परवाही नहीं थी अरे मामूली सा बुखार है शाम तक उतर जाएगा नहीं उतरा तो फिर मैं किसी डॉक्टर के पास ले जाऊंगी सास ने मुझे तसल्ली दी मगर मा मुझे अपने माय के जाना है मैं अपने ममी पापा से मिलना चाहती हूँ मेरा दिल भी हलका हो जाएगा क्यों भाई तेरे दिल पर कौन सा बोज है उन्होंने मेरा जैसे मजा कुड़ाया हम भी तो अपने पती को इतने साल तक दूर रहे थे सास जैसे मुझ से अपने कर्मों का बदला ले रही थी मैं परिशान खड़ी थी कि उन्होंने मेरा कांधा थपथपाया और मुझे चारपाई पर बैठने को कहा मैं बैठी तो सास ने मुझे धमकाया कि मैं वहीं खड़ी रहूं और सास अंदर से एक काले रंकी बोतल लेकर आई मुझे चारपाई पर लेटने को कहा अब न जाने कौन सा हकीम वाला इलाज शुरू होने माला था मैंने दिल में सोचा फिर मेरी सास ने काले रंकी बोतल से थोड़ा सा तेल निकाल कर मेरे सर पर लगाने लगी तेल अजीब सा था मुझे बहुत ज्यादा जलन हो रही थी सर के बालों में जैसे किसी ने तेजाब डाल दिया हो ममी जी ने मेरा सर दबाना शुरू कर दिया साथ ही सर की मालिस भी शुरू कर दी अब तो मुझे आराम आ जाएगा ऐसा तेल है जिससे तू साथ आठ दिन तक लगाने से सही हो जाएगी तेरी तबियत बहुत अच्छी हो जाएगी मेरे घर में पहले यही इस्तिमाल होता था बलकि हमारी सास हमें यही लगाया करती थी अब मैं बस बेबस होकर बैठ गई बहाना तो कर लिया था मगर बुरी तरह फंस गई थी उस कड़वे तेल की मालिस करवाना मुझे बहुत बुरा लग रहा था आधे घंटे के बाद सास ने मल मल कर मेरा सर छोड़ा तभी दरवाजे पर कोई आया मैंने दरवाजा खोला तो हमारे पडोस की सामने की एक औरत खड़ी थी ये मेरी सास से रोजाना मिलने आती थी उसे देखते ही मम्मी खुश हो गई और बोली आजा रेनु में तेरा ही इंतिजार कर रही थी देखो मेरी बहु के सर में दर्थ था मैंने उसकी मालिस की तो ये सही हो गई मैं वहाँ से अपने कमरे में चली गई फोड़ी देर के बाद इन औरतों के लिए चाय बना कर ले आई मेरा दिल भारी सा हो रहा था चाय पीने से और भी हो गया मैं अपने कमरे में जाकर लेट गई जल्दी ही मुझे नीद आ गई रात के आट बजे मेरी आँख खुली देखा तो मेरी सास ने खाना बना कर तयार कर लिया था मुझे प्यार से जगाया और कहने लगी आजा आकर खाना खा ले मैंने खाना खाया मगर मेरे मुख का टेश्ट बिलकुल बिगड़ चुका था उस मालिस ने तो मेरी तबियत और भी खराब कर दी थी मैंने खाना खा लिया तो हैरत मुझे तब हुई जब मेरी सास ने मुझे कहा तो जाकर अपने कमरे में सोजा कभी सूबा के बरतन धोना होता था मगर आज मेरी सास का बहुत महरबान रवयया देख कर मेरी समझ में नहीं आ रहा था फैर मैं अपने कमरे में आकर सो गई मुझे इस तरह नींद आई जैसे किसी को नसा पिलाया गया हो सूबा तक मैं सोती रही मुझे अपना होस भी नहीं रहा सुबह उटी तो मेरा सर भारी था मुझसे चला भी नहीं जा रहा था मैंने अपनी सास से कहा मम्मी जी आपने तो मुझे सही करने के लिए तेल लगाया था मगर उसने मेरी हालत बहुत खराब कर दी है मुझसे चला भी नहीं जा रहा तबियत और खराब हो गई है मेरी बात सुनकर वे थोड़ी हक्का बक्कासी रह गई कहा अरे बेटी साथ आठ दिन बाद ही तो ये तेरी असर करेगा अभी तो तेरी तबियत खराब है क्योंकि इस तेल की वज़ा से शुरू में ऐसा ही होता है अपनी सास की इन बातों से मेरे दिल में थोड़ी सी तसली हुई मगर मुझे अजीब सा लग रहा था अब इस मालिस से मेरी तबियत ऐसी ही भारी हो गई तो मैंने सोचा इस मालिस से छुटकारा पाने का यही तरीका है कि मैं अपनी सास की तेल वाली बोतल छुपा देती हूँ मैंने ऐसा ही किया शाम को वो अपने किसी काम से बाहर गई तो मैंने वे तेल की बोतल लेकर कमरे में छुपा दिया अगर ज्यादा हंगामा किया तो बता दूंगी अब मुझसे बरदास नहीं होता। ये रोज-रोज के ड्रामे तभी मैंने तेल छुपा दिया। मगर सास ने आकर रात को जो तेल ढूंडना शुरू किया, बोली तेरी मालिस करनी है। तेल कम हो गया है, मैंने भी अपना कंधा उचकाते हुए बोला, मुझे नहीं मालूम कि आपने तेल कहां रखा है। बस मम्मी जी ने इस तरह सोर मचाया कि सारा घर सर पर उठा लिया। उस वक्त मुझे अजीब सर लग रहा था, भला मम्मी जी को मेरे सर की मालिस की इतनी भी क्या जरूरत थी। अगर मेरी सास का रवया भी मेरे साथ पहले से अच्छा होता तो मैं इस बात को मान सकती थी। देकिन उनका रवया भी ऐसा था कि उनसे इतनी भलाई का उमीद भी नहीं कर सकती थी। जो पहले इरादा किये बैठी थी कि गमलों के पीछे से तेल की बोतल निकाल दूँगी। जब मैंने तेल नहीं लगवाया तो मुझे रात अच्छी नीद आई। इसलिए अब मैंने अपना इरादा बदल दिया। भला ऐसे इलाज की क्या जरूरत थी जिसकी वज़ा से मेरी तबियत और खराब होने लगी थी। एक रात के लिए उस रात मैंने अपने कमरे में गई तो सास ने मेरे कमरे का दरवाजा बाहर से बंग कर दिया बलके उसमें ताला लगा दिया। मुझे हैरत हुई, आज मुझे नीन नहीं आ रही थी। फोड़ी देर बीते की मुझे बाहर से कुछ लोगों की आवाजे आने लगी। ये आवाजे जैसे किसी की बाते करने की थी। मैंने अपने कमरे का पंखा बंद किया और उन आवाजों को ध्यान से सुनने लगी। कुछ खीचने की आवाजे भी आ रही थी, जबके दो-चार आदमी एक साथ बाते करने की आवाज भी आ रही थी। मेरी सास ने न जाने उनको क्या कह रही थी। पूरे घर में अंधेरा था, मैंने भी अपने कमरे की बत्ती बुझा रखी थी। मैंने देखा उसको दो आदमी हलकी रोशनी में हमारे आंगजे बाहर वाले दरवाजे से जा रहे थी। पहले मैंने सोचा कि इस जरूर मेरी सास का कोई रिष्टेदार होगा, लेकिन रिष्टेदार होता तो यह चोरी छुके आकर मिलने की क्या जरूरत थी। सामने भी मिल सकता था, यानि दिन के वक्त मगर ये रात को ही क्यों आये। अब तो मेरा शक और भी पक्ता हो गया, सुबा उठी तो मैं बिल्कुल अपने आपको ताजा महसूस कर रही थी, मेरी तबियत भी ठीक थी, मेरी सास ने मुझे देखा तो बोली रात तू सो गई थी, मिनाक्षी, हाँ मम्मी जी मैं सो गई थी, लेकिन बहु मैं जानती हूँ या तंद्रुस्थ हो, या परिशान हो, मेरी सास ने मुझे समझाया, मगर मैं जानती थी कि रानों की मा बस वे आयरवेदिक दवाहीं देती थी, उसके सिवा कुछ नहीं, इसलिए मेरा उसके पास जाने का कोई इरादा नहीं था, मम्मी अब बिल्कुल ठीक हूँ, कोई ज मम्मी की बात सुनकर मैंने सर पकड़ लिया, अरे मम्मी मैं बिल्कुल सही हूँ, मुझे इलाज नहीं करवाना, भगवान के लिए मेरा पीछा छोड़ दो, मुझे गुस्सा आ गया, मेरे साथ जवाब लड़ाती है, वरना तेरे पती को परदेश में बता दूंगी, कि पहुँच गए, रानो अंटी की मम्मी अपने तै किये हुए एक हकीम से राय ली थी, मगर तभी तो मुझे उन दवाब पर विल्कुल भी यकीन नहीं था, मम्मी ने उसके सामने मेरी समस्या बताई और कहने लगी, वह मुझे तेल दे दो, जो तुमने पिछली दफा दिया था, मम्मी की बात सुनकर उसने कुछ देर तो सोचा, और फिर एक लड़की को आवाज दी, जो उसी तरह की काली तेल लेकर मम्मी के पास आ गई, मम्मी ने नई शीशी ली, और रानो अंटी की मा का थेंक्स किया, और फिर मुझे लेकर आ गई, आकर वे बड़ी खुस लग पर नहीं लगाने दूगी, मैं भी अब अपने आप पर उतर गई थी, सरसो के तेल में काली स्याही मिला दी, और उस बोतल में डाल कर वहीं रख दी, और वे वाला तेल पौधों में जाकर गिरा दिया, सास को शक भी नहीं हुआ कि मैंने वे बोतल से तेल बदल दिया है, र साथ दिन में तेरी तबियत बिल्कुल अच्छी हो जाएगी, मुझे कोई बिमारी नहीं थी, फैर मैं वापिस अपने कमरे में आई तो मुझे नींद आ रही थी, मैं बिल्कुल ठीक थी, पहले तेल मालिस के बाद मेरा सिर तो बिल्कुल भारी हो जाता था, थोड़ी देर लेटी रही, तब मुझे लगा जैसे वही आवाजे फिर से आ रही है, आज मेरा दर्वाजा बं था, जबकि मेरी सास को यकीन था कि मैं सो गई हूँ, इसलिए वे दर्वाजा बाहर से बं नहीं था, जब आवाजे बढ़ गई, तो मैंने उठकर दर्वाजा खोला और अप उन्हें मेरे दहेज के बरतन समा रही थी, लड़कों ने अपने चेहरे ढख रखे थे, वे लोग मेरे दहेज का समान लिजा रहे थे, ये सब देखकर मुझे चक्कर आने लगे थे, मैंने अपनी सास का सामना किया, और कहा मम्मी जी, ये कौन है, और मेरे दहेज के बरतन उ तो नहीं सकती मैंने जो पूछा है उसका जवाब दीजिए तुम होती कौन हो मुझसे पूछने वाली मेरी सास उल्टा मुझ पर ही गुस्सा होने लगी मैं जो चाहे करूं ये मेरा घर है मुझे मत बताओ कि मैंने क्या करना है उनकी आवाज उची होती गई ये देखकर वे लड़के जल्दी से घर से भाग गए मगर मेरे दिमाग में बैठ चुकी थी मैं भला कैसे अपनी सास की जान छोड़ सकती थी बहस करते करते उन्होंने हार माल ली बोली के तेरे दहेज का समान में अपनी बेटी के घर पहुचा रही थी थोड़े ही दिन की तो बात है समान वापस आ जाएगा मगर तू अपने दहेज को हात नहीं लगाने देती इसलिए तुम्हारे जाने के बाद ये काम कर रही थी ममी की बात सुनकर मुझे गुस्णा आ गया जबकि ऐसी बात नहीं थी मैंने कभी उनको मना नहीं किया था फिर ना जाने क्यों उन्होंने मुझसे ये बात छुपाने की कोशिश की जब मेरी और उनकी तकरार बढ़ गई वो मुझसे धमकियां देने लगी कहने लगी कि मैं तुझे बदला लेकर रहूंगी तुने मेरे बेटे का घर बरबाद कर दिया है मैं अभी उससे फोन करूंगी और बताऊंगी कि तु रात को लड़के से मिलने जाती है मेरी साज की ये बात भी मैं समझ गई थी तो फिर अब क्या चाहती है मैं एक बार फिर अपनी साज के आगे मजबूर हो गई थी लेकिन आखिर कब तक मैंने दिल में सोचा के सामने बैठ गई और कहा करो आप किसको फोन करना है आपकी मर्जी जिसको जी चाहे करो फोन मैं अपने दहेज के सामान से एक भी चीज नहीं दूँगी मेरी बात सुनकर मेरी सास गुसे में आ गई और उन्होंने मुझे धक्का दे दिया मैं जाकर दर्वाजे के आगे गिर पड़ी वे गुसे में तंतनाते हुए बाहर गई तो मैं अपना सर पकड़ कर बैठ गई अब न जाने क्या होने वाला था उसका गुसा यकीनन किसी बड़े तूफान का पता दे रहा था आखिर उन्होंने ऐसा ही किया परदेश में मेरे पती को फोन किया मैं भी पास ही खड़ी थी और मेरे बारे में ऐसी ऐसी बाते कर रही थी जिसका मैं तो कभी सपने में भी नहीं सोच सकती थी मगर उनकी बातों में इस तरह जहर भरा था साहिल भी मजबूर होगा मैं उससे बात करना चाहती थी, अपनी सफाई देना चाहती थी, मगर मेरी सास ने मुझे फोन से हाथ नहीं लगाने दिया मेरा दिल चाह रहा था उस बुढ़िया की हड़िया सही कर दूं, मगर उस वक्त मैं कुछ नहीं कर सकती थी साहिल ने जब मुझे कह दिया कि तुम ममी के मामले में मत बोलो, मैं तुमसे कल सही से बात करूँगा मेरा दिल मचल कर रह गया, साहिल बहुत गुस्से में था उनकी मम्मी ने जो बाते कही थी, सुनने के बाद कोई भी पती अपनी पतनी को अपने घर में बरदास नहीं कर सकता था, फिर मेरे लिए तो उस बात का सोचना भी मुम्किन नहीं था, अगले दिन उन्होंने मुझसे फोन पर बात की, मैं समझी के शायद वो मुझसे फोन पर हम दर्दी करेंगे, मगर उन्होंने रात भर मुझसे लड़ते रहे, अपनी मा की बातों पर आखिरकार मेरी डिवोस तक फैसला हो गया, उन्होंने कहा गैर मौजूदी में मैंने उनके साथ बेवफाई की है, इस बात ने मुझे आशूओं में भीगो दिया, सोच सोच कर म मैं पागल हो गई थी, मेरा पती मुझसे ऐसा रवया क्यों रखने लगा, मुझे वे छोड़ने तक की बाते कर रहा था, और बोर रहा था कि मेरे घर में तुम्हारी कोई जगा नहीं है, हमेशा हमेशा के लिए निकाल दिया, मैं रोती बिलखती रही, अपने मा बाप की घ मेरा कसूर तो कुछ नहीं था, मगर मा बाप परिसान हो गए, मैंने भी उनकी परिसानी में अपनी परवा करने के बजाए, उनका साथ दिया, उन्होंने जिस भी मेरी दुबारा शादी करवाई, मैंने वहां कर ली, मा बाप की रजामंदी का फल मुझे ये मिला, कि मेरी श जिन्दगी में अब बड़े मजे से गुजर रही है, मैं अब इस तरह सुकून से जी रही थी, एक दिन मुझे अपने मुहले में दावत में जाना पड़ा, मेरी बातों बातों में उसने मेरी पिछली सास का जिक्र किया, मैंने पूछा वो कैसी हैं, उनकी हालत पर अफसोस ती वे बहुत अमीर घराने की लड़की थी, धेर सारा समान भी साथ लाई थी, उसने आते ही उस ओरत को सीधा कर दिया, उसकी एक एक बात ना मानी और ऐसी ऐसी बाते अपने पती के सामने करती बुढ़िया कुछ ना कर सकती थी, और वे ओरत बहुत खुबसूरत थी, और अमीर भी इसलिए उसका कूँछ रोग उसका ऐसे भी था। तुम्हारी साहब तो तुम्हारी आधी हो गई थी।। उसने उसके साथ भी वैसे ही करने की कोशिष की। तो ना कर सकी, रात अंधेरे में उसे रंगे हाथों पकड़वा लिया और दर असल तुम्हारी सास की समस्या उसे सुरू से ही चोरिया करने की आदत थी, ना जाने उसे आदत क्यूं है, हलाकी घर में भगवान ने किसी चीज की कोई कमी नहीं दी, उस औरत का पसंदीदा काम चोरी करना था और जूट बोलना, अपने बड़े बेटे की पतनी का भी उसने बुरा हाल किया था, लेकिन उसका बड़ा बेटा अपनी पतनी के गम में मर गया था, अब तो हाल ये था कि ताला बंद करके तो वह उसे खाना देती थी, वरना सारा सा होनी चाहिए मैं जानती थी कि उसने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया है उसने अपनी पहली बहु के साथ भी ऐसा ही किया था मैं अपनी सास का हाल सुनकर फुश तो नहीं हुई क्यूंकि किसी को तकलीफ में देख कर फुश होना मेरी जात में नहीं था मगर सस्तो यह है कि इंसान को अपने बुरे कर्मों की सजा मिलती रहती है तो कैसी लगी दोस्तो मेरी एक कहानी तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा जब तक के लिए बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग लाइक और सब्सक्राइब